नमस्कार मार्केट संबाज में आपका स्वागत है आप जो देख रहे हैं यह बड़ा बजा टंकी का इलाका है जहांसी का जो की साथ वजे से सुबह साथ वजे तक नाइट करफू लगा है कुरोनकाल चल रहा है किस हाल में हैं बाजार किस हाल में हैं सडकें जिनमें तो पैर रखने की जगह नहीं मिलती है, इसनी भीड होती है, हमने कुछ भीडियों में दखाया भी था, यह आप देख रहे हैं, सुनसान है, बाजार, सही है, भाय बीन पिरीत नहीं होती है, प्रिशासन ने जब तोड़ी सक्ति की, तो अपने आप लोग साथ बजे दुखार बढ़ा घर को चले गए हैं, कुछ लोग हैं जो बेवजा बाजार में निकल पड़ते हैं, कुछ लोग जरूरत पर ही निकलते हैं, कुछ लोगों को रात में जरूरत पड़ जाती है, कुछ लोग घर लोटते हैं अपने काम दंदे से, ये चैल पैल थोड़ी सी आप देख रहे होंगे ये बड़ा बजार तंकी का हिलाका है धासी का अगर हम आप जागरुक होकर ऐसे ही अगर पहले से अगर प्रिशासन की बात मानते आते तो आज हम करोणा मुक्त हो चुके होते चलो देर से सही लेकिन भरपूर सयुक किया है ब्यापारियों ने प्रिशासन का करोणा कर्फू में अब यह भी बहुत सयुक कर रहे हैं आप देख रहे हैं काफी दुकाने सारी दुकाने बंध हैं क्योंकि प्रिशासन के आदेश हैं प्रिशासन की बात तो मानना ही पड़ेगा ब्यपारी भरपू सयुक कर रहे हैं और टाइम से दुकान बढ़ा कर घर चले जाते हैं तु इतना जान ले कि तु कुछ तो है कोई तो बात है तुझ में क्योंकि मैं कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता ये नजारा टंकी का है बड़ा बजार का किसी के लिए इतना भी मत गिरो कि जिस सक्स के लिए गिरते हो वह तुम्हें उठाने से मुकर जाए ये सब्जी मंडी है सुनसान है समय से सारी दुकाने बंध है बैपारी भरपूर सयोग कर रहा है और सारे लोगों की जागरुकता से ही हम करोना से जंग जीत पा रहे हैं और हम जल्दी ही करोना मुक्त हो जाएंगे अकेले रहने पर आप इतना दुखी नहीं होंगे जितना आप एक गलत इंसान के साथ रहने पर हो सकते हैं खुब नजारा है सुनसान है गर्मी भहत है ओमस भहत है सुनसान है गलिया ऐसे ही बैपारी सयोग करते आ रहे हैं प्रिशासन का बैपारी धनवात के पात रहें के उनकी बड़ी भूम का है करोना काल में उन्होंने पूरे करोना करफू में अपनी दुखाने बंद रखी हैं उनका भी बहुत बड़ा युगदान है जलते रह जाएंगे वो लोग आपकी कामियावी से जो लोग आज आपकी नाकामी पर हसते हैं सही हो तो कभी अपने आपको साबित मत करना बक्त अपने आप आपकी खुवियाद दिखा देगा कुछ लोग बाहर से बहुत खुपसूरत होते हैं लेकिन दिल से उतने ही जहरीले होते हैं यह नजारा टंकी का है यह रामलीला मैदान है अपनी जिंदिगी को इतनी सस्ती मत बनाव की दो कौणी के लोग खेल कर चले जाएं बक्त कहता है मैं फिर ना आओंगा क्या पता मैं तुझे हसाओंगा या रुलाओंगा जीना तो है इस पल को जी ले क्योंकि इस पल को अगले पल तक न रोक पाओंगा ये सुनसान सडकें एकका दुक्का लोग काम से लोट रहे हैं सामने मुली मनुहर मंदिर है आज बुरा है तो क्या हुगा कल अच्छा आएगा वक्त ही तो है जो बदल जाएगा ये मुली मनुहर मंदिर है बड़ा बजार का अगर जिन्दगी में बुरा बक्त ना आए तो हम अपनों में पराय और परायों में अपने नहीं डूण पाएंगे मारकेट सम्माद की रिपोर्ट जासी